तो दोस्तों आज हम बात करेंगे आधार सीडिंग के बारे में, या फिर उसे अभी की भाषा में जो ज़्यादातर लोग जानते हैं उसे जो है डीबीटी कहा जाता है। उसका जो है पूरा नाम जो है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र होता है, जिस जिसे हम सिंपल भाषा में समझ सकते हैं कि जो आधार कार्ड से जो भी बैंक लिंक होता है, जैसे कि किसी भी सरकारी काम का पैसा, जैसे कि हम बात करें पीएम केवाईसी की, पीएम किसान निधि की या फिर लाडली बहना की, तो ये जो है पैसा जो है अब जो है आधार डीबीटी के माध्यम से जो है खाते में डाला जाता है। जैसे कि आधार कार्ड से जो भी बैंक अकाउंट लिंक होगा, एसबीआई कहें या इंडियन बैंक कहें या फिर और भी कई बैंक आते हैं, उनको अगर ले लें तो जैसे कि आधार कार्ड से जो भी बैंक जुड़ा होगा या फिर कह सकते हैं कि जिसके साथ भी डीबीटी इनेबल होगी, वो जो है उसमें जो है डायरेक्ट ही किसान निधि का पैसा या फिर लाडली बहना योजना का पैसा और जो भी सरकारी योजना का पैसा अब जो आता है, जैसे 2023 में ये लागू कर दिया गया है कि सरकारी काम का, सरकारी चीज़ों का जो भी अब पैसा आगे से आएगा वो आधार के थ्रू आएगा, तो वो जो है डीबी की डीबीटी के थ्रू जो है ऑटोमेटिक ही बैंक में जो है चला जाता है, जो भी आधार कार्ड से बैंक अकाउंट लिंक होगा। तो वो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड से बैंक अकाउंट लिंक है या नहीं, या फिर आम भाषा में बोलें तो आपकी बैंक की जो है डीबीटी जो है इनेबल है या नहीं, तो वो आप खुद से ही अपने मोबाइल फ़ोन से किस तरीके से चेक कर सकते हैं, इसका जो है मैं कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये जो है प्रोसेस मैं अपने ही फ़ोन के माध्यम से बताऊंगा, आप सेम तरीके से जो है उसे कर सकते हैं। सो दोस्तों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक जो है लिंक दे देता हूं, आप उस लिंक पर जो है जैसे ही क्लिक करेंगे तो सीधा जो है मैं अपने मोबाइल फ़ोन को जो है साइड में शो कर रहा हूं, आप उस तरीके से लाइव देख सकते हैं और उसी तरीके से सेम प्रोसेस से आप कर सकते हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे देता हूं, उस लिंक में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरीके का वेबसाइट जो है खुल के आ जाता है, जो कि UIDAI का है। तो आप यहाँ पर आप समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर जो है हमें आधार नंबर डाल देना है, जो भी आपका आधार नंबर है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। और जो ये कैप्चा जो दिया गया है ना, इस कैप्चा को जो है जो देख सकते हैं दोस्तों, ये कैप्चा जो दिया गया है इसको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद जो है हम यहाँ पर सेंड ओटीपी करेंगे। आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर जो है एक ओटीपी चला जाता है और उस ओटीपी को जो है यहाँ पर जो है हमें दर्ज कर लेना है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर जूम कर लेता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, तो हम यहाँ पर ओटीपी डालने के बाद और इसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। तो इसके बाद देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर खुल के आ गया है, मतलब हमारे अकाउंट की मैपिंग यहाँ पर दिख जाती है। मैं आपको बता देता हूँ, सिंपल वे में यहाँ पर समझा देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है check Aadhaar bank seeding status, यहाँ पर लिखा हुआ है congratulation your Aadhaar bank mapping has been done, मतलब आपका जो bank account है जो है आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है और उसकी डीबीटी जो है इनेबल है। तो वो यहाँ पर देख सकते हैं आधार नंबर आपको देखने को मिल जाएगा और bank की सीडिंग स्टेटस यहाँ पर जो है एक्टिव दिखना चाहिए। अगर एक्टिव दिख रहा है तो आपका जो है DBT enable है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ भी आपको देखने को मिल जाता है कॉन्ग्रेचुलेसन। और यहाँ पर भी जब भी सीडिंग हुआ था bank में वो यहाँ पर जो है डेट देखने को मिल जाता है। जब भी DBT enable हुआ था bank से वो डेट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और जो bank है वो bank का नाम भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कि किस bank के साथ जो है आपका DBT enable है। आप इसी तरीके से जो है चेक कर सकते हैं। आप जो है पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड का डीबीटी जो है आपके bank की DBT enable है या नहीं, और है तो किस खाते में है। कई लोगों के पास जो है दो तीन चार खाते होते हैं, तो आप जो है इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि कौन सा खाता आपके bank के साथ जो है लिंक है। सो, यह रही वीडियो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना इसी प्रकार की वीडियोस को देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।